आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है देखिए यहाँ पे पूछा है कि which of the following aromatic acid is most acidic, कि इनमें से कौन सा हमारा aromatic acid जो है वो सबसे ज़्यादा acidic है। तो अब आपको यहाँ पे क्या देखना है कि इनमें से सबसे ज़्यादा आपका जो acidic कौन सा है। तो acidic जो हम देखते हैं वो कैसे देखेंगे, जैसे ये आपको क्या दिए हुए हैं बेसिकली यहाँ पे carboxylic acid दिया हुआ है, यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, ये सी ओ एच है, मतलब कि carboxylic acid ग्रुप लगा हुआ है। तो यहाँ पे ये सारे बेंजोइक एसिड के साथ सब्सटीट्यूटेड है, यहाँ पे ओ एच ग्रुप क्या है, सब्सटीट्यूटेड है। तो हमें क्या देखना है कि जैसे ये है सपोज इस तरीके से C double bond O O H, तो acidic मतलब ये acidic है, ये देखने के लिए आपको क्या करना है, एच प्लस लूज कराना पड़ेगा यहाँ से, क्योंकि एसिड क्या करता है एच प्लस लूज, तो ये आपका क्या बन जाएगा C double bond O O minus, इस तरीके से बन जाएगा। अब हमें बेसिकली क्या देखनी है, इसी की स्टेबिलिटी देखनी है। हमें क्या देखनी है, इसकी स्टेबिलिटी देखनी है कि ये जो हमारा ये इस एसिड का जो कॉन्जुगेट बेस बना वो कितना स्टेबल है। जितना वो स्टेबल होगा उतना ही आपका acidic होगा। तो अब इन सभी ऑप्शंस को कंसिडर करें तो यहाँ पे हमारा ये क्या है, फर्स्ट ऑप्शन अगर मैं बात करूँ तो ये मेरा क्या है C double bond O O H. तो जब ये आपका एच प्लस लूज करेगा तो बेसिकली आपका क्या बनेगा, यहाँ पे, यहाँ पे हमें मिलेगा इस तरीके से, ये हो गया C double bond O O minus. तो ये जो नेगेटिव चार्ज है ये हमारा क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे क्या है इस तरीके से डीलोकलाइज होगा यहाँ पे, और ये बॉन्ड आपका इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो यानी यहाँ पे क्या है, ये इस तरीके से डीलोकलाइजेशन बेसिकली पॉसिबल है। यहाँ पे क्या है, डीलोकलाइजेशन पॉसिबल है, तो ये आपका O minus double bond O, तो ये इस तरीके से स्टेबल हो रहा है। अब बात करते हैं सेकंड की, सेकंड ऑप्शन की बात करते हैं। तो सेकंड ऑप्शन में आपको क्या गिवन है, ये हमारा यहाँ पे क्या है C double bond O O H, और यहाँ पे आपको क्या गिवन है ओ एच, इस तरीके से। तो जब यहाँ से आप एच प्लस लूज करोगे तो एच प्लस आपका acidic, इसका एसिड का ही जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, ये आपका क्या हो जाएगा C double bond O O minus, and यहाँ पे हमारे पास क्या है ओ एच है, ओ एच है। तो बेसिकली आप देखो यहाँ पे, तो ये आपका ओ माइनस इस तरीके से कॉन्जुगेशन में भी रहेगा, और यहाँ पे ये क्या कर सकता है, इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना सकता है। यहाँ पे क्या कर सकता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो ये यानी कि यहाँ पे आपकी क्या पॉसिबल है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। आपकी क्या पॉसिबल है यहाँ पे, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो यानी कि ये हमारा किससे स्टेबलाइज है, डीलोकलाइजेशन से भी स्टेबलाइज है और इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग से भी।
अब हम बात करते हैं किसकी, यहाँ पे थर्ड ऑप्शन की। तो थर्ड ऑप्शन में हमें क्या दिया हुआ है, देखो थर्ड में आपको यहाँ पे ये इसके मेटा पे ओ एच ग्रुप दिया हुआ है। तो इसको अगर मैं ड्रॉ करूँ तो ये मेरा इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पे C double bond O O H है और आपको मेटा पे क्या गिवन है, ओ एच ग्रुप गिवन है। तो जब आप यहाँ से H प्लस निकालोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आपको इस तरीके से ये C double bond O O minus मिलेगा एंड यहाँ पे मेरा क्या है, ओ एच ग्रुप है। तो अब अगर मैं देखूं यहाँ पे तो देखो यहाँ पे सिर्फ डीलोकलाइजेशन इन्वॉल्व है। यहाँ पे क्या डीलोकलाइजेशन है, डीलोकलाइजेशन हमारा यहाँ पर भी था और आपका क्या हो रहा था, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग सेकंड में। थर्ड में क्या है, यहाँ पर भी आपका डीलोकलाइजेशन इन्वॉल्व है। अब जो ये ओ एच ग्रुप है, यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल नहीं है। ये क्या करता है ओ एच ग्रुप, ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है। इसका क्या होता है, प्लस एम अफेक्ट। तो इसके पास क्योंकि लोन पेयर है तो ये ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा देता है। तो ये इसकी कौन सी पोजीशन है, ये तो इसकी मेटा पोजीशन है। तो यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा नहीं, तो इसी वजह से यहाँ पे क्या होगा, इसको डीस्टेबलाइज इतना नहीं करेगा, ये इसको डीस्टेबलाइज नहीं करेगा। बट यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, एक तो डी, यहाँ पे डीलोकलाइजेशन है और यहाँ पे इस वाली पोजीशन पे हमारा क्या आएगा, सिर्फ नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं फोर्थ की। फोर्थ में अगर हम बना के देखें तो फोर्थ में आपका क्या है, पैरा पे ओ एच ग्रुप है, बेसिकली आपका C double bond O O H है और यहाँ पे क्या है, पैरा पे ओ एच ग्रुप है। अब जब यहाँ से आप H प्लस निकालोगे तो आपका क्या बनेगा, यहाँ पे आपका ये इस तरीके से C double bond O O minus और ये मेरा ओ एच है। अब यहाँ पे ये ओ एच का क्या होता है, ऑर्थो पैरा, तो यानी कि ये इस पोजीशन पे क्या करेगा, नेगेटिव चार्ज जनरेट करेगा और इस पे भी और इस पे भी नेगेटिव चार्ज जनरेट करेगा। तो यानी कि ये इसको क्या कर रहा है, डीस्टेबलाइज, क्योंकि यहाँ पे ये ओ माइनस है बेसिकली और यहाँ नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे अगर पॉजिटिव चार्ज जनरेट होता तो वो नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करता, तो ये इसको क्या करेगा, डीस्टेबलाइज करेगा बेसिकली, ठीक है। तो अब हमसे क्या पूछा था कि which of the following is the most acidic. तो अगर हम देखें यहाँ पे तो सी ओ एच जो ये बेंजोइक एसिड था, बेसिकली यहाँ सिर्फ डीलोकलाइजेशन था, लेकिन जो सेकंड वाला आपका ऑप्शन है वहाँ पे आपका स्टेबलाइजेशन किससे और हो रहा है, इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी हो रही है। तो यानी कि ये मेरा सबसे ज़्यादा स्टेबल है, तो जो सबसे ज़्यादा मेरा स्टेबल है जहाँ पे कॉन्जुगेट बेस, वो मेरा क्या हो जाएगा, मोस्ट acidic. तो यानी हमारा ऑप्शन टू यहाँ क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Okay guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।